नमस्कार दोस्तों मैं सुभाँ स्वागत करता हूँ आपको इस वीडियो में इस वीडियो में हम लग बताएंगे कि कैसे Cyber Link Power Director को आप अपने computer या laptop में install करेंगे तो चलिए आप हमारे साथ में चलते हम अपने computer screen पे तो हम अपने computer screen पे सबसे पहले Cyber Link इसको simply double click कर लेंगे यह हम से कुछेगे installation के बारे में तो आई अगरी करेंगे तो इस तो बटम आ जाएगे इस तब तक हम इसका इंस्ट्रक्शन पढ़ लेते हैं इंस्ट्रक्शन में लिखा हुआ है कि यह जो है यह कर लेते हैं कि इस्ट्रक्शन करना है यह जो hosting फाइल है यह बोला है कि होस्टिंग फाइल है इसको होस्ट फाइल में जाकर करके एड करना है तो इसको हम लोग कॉपी करकर रखे रहेंगा और होस्ट पाइल कहां पर मिलेगा तो देखिया बताय हुआ हुआ है पाइल हुआ हुआ है इस ने के बाद में इसने बोला था सिस्टम 32 में जाएंगे इसके बाद इसमें बोला था ड्राइवर्स में जाएंगे और द्राइवर्स में चले जाते हैं इसके बाद में क्या बोला है टीच करके फोल्डर होगा टीच करके फोल्डर है इसमें खोश्ट करके है यह ऐसे करते हैं यह तो चैनल रहें जो इसको इसको इंटर करने यह इसको इंटर कर दिया ठीक है अब इसको क्लोज कर देते हैं अब यह हमारा अप्लिकेशन फुली तरीके से तो नहीं लेकिन पार्सियली तरीके से इस्टॉल हो चुका है एक उसमें और चीजे हैं एक इस फोल्डर में यह होगा इसको आप लोग पैच को एक बार रण कर लीजिएगा रण करने के बाद में यह आपका 100% एक्टिवेट हो चुका है तो अब हमारा ऑमर डारेक्टर जो है सकस्पुली सिस्टम हो चुका है अगले वीडियो में हम लोग बताएंगे किस तरीके स अगले वीडियो तब तक के लिए नमस्कार